दोस्तों, mahabharat में पांच ऐसे योद्धा थे कि अगर छल नहीं किया जाता तो उनको मारना असंभव था। इन पांच योद्धाओं में सबसे पहले नाम आता है पितामह भीष्म का। पितामह भीष्म का वध करने के लिए अर्जुन ने अपने सामने शिखंडी को खड़ा किया। पितामह भीष्म किसी भी स्त्री पर अस्त्र शस्त्र नहीं उठाते थे और शिखंडी ना तो पुरुष थी ना ही स्त्री, इसीलिए भीष्म ने अस्त्र शस्त्र नहीं उठाए, जिसका लाभ उठाकर अर्जुन ने उन्हें बाणों की शैया पर लिटा दिया। गुरु द्रोणाचार्य गुरु द्रोणाचार्य अपने पुत्र अश्वत्थामा से बहुत प्रेम करते थे और युद्ध के दौरान भीम ने ये अफवाह फैलाई कि उन्होंने अश्वत्थामा को मार दिया। जब ये बात गुरु द्रोणाचार्य को पता चली तो उन्होंने अपने अस्त्र और शस्त्र फेंक दिए, जिसका लाभ उठाकर द्रौपदी के भाई धृष्टद्युम्न ने उनका वध कर दिया। अभिमन्यु के वध के बाद अर्जुन ने जयद्रथ को सूर्यास्त से पहले वध करने की प्रतिज्ञा ली, किंतु कौरवों ने मिलकर उसे बचाए रखा। तब भगवान श्री कृष्ण ने अपनी माया से सूर्य को ढक दिया, जिससे ऐसा प्रतीत हुआ कि शाम हो गई और शाम होते ही युद्ध रोक दिया जाता था। यही देखकर जयद्रथ स्वयं अर्जुन के सामने आ गया और भगवान श्री कृष्ण ने सूर्य को प्रकट कर दिया, जिस पर अर्जुन ने जयद्रथ का वध कर दिया। इन्हीं में सबसे महान योद्धाओं में से एक कर्ण भी हैं, जिन्हें बिना छल के मार पाना असंभव था। भगवान परशुराम के श्राप के कारण कर्ण अंतिम समय में अपनी विद्या भूल गए और उनके रथ का पहिया भूमि में धंस गया। जब कर्ण भूमि से रथ का पहिया निकाल रहे थे तो निहत्थे कर्ण पर अर्जुन ने दिव्यास्त्र चलाकर उनका वध कर दिया। इसी में एक और महान योद्धा थे दुर्योधन। दुर्योधन भीम से अच्छे योद्धा थे और उन्हें अपनी मां के वरदान से वज्र का शरीर भी प्राप्त हो गया था, किंतु उनकी कमर से नीचे का हिस्सा कमजोर रह गया था, जिसका लाभ उठाकर भगवान श्री कृष्ण के इशारे पर भीम ने कमर के निचले हिस्से पर वार किया, जिसके कारण दुर्योधन की मृत्यु हो गई।